सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? A Hanuman, B Kali, C Ayyappa, D Pashupati. इसका सही उत्तर है डी पशुपति। सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग तीन मुख वाले देवता पशुपति की पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता की भावचित्रात्मक लिपि दाएं ओर से बाएं ओर लिखी जाती थी। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थान किस समयावधि से जुड़ी हुई है? ए गुप्त अवधि, बी मगध अवधि, सी सिंधु घाटी सभ्यता, डी चालुक्य अवधि। इसका सही उत्तर है सी सिंधु घाटी सभ्यता। धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में मनहर और मानसेहरा नदियों के बीच खादिर द्वीप पर स्थित सैंधव सभ्यता का एक नगर था। इसकी खोज उन्नीस सौ सड़सठ उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में जे पी जोशी ने तथा उत्खनन उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में डॉक्टर आर एस बिष्ट के निर्देशन में हुआ था। सबसे पुराना वेद कौन सा है? A Samaveda, B Yajurveda, C Atharvaveda, D Rigveda. इसका सही उत्तर है डी ऋग्वेद। ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। इसमें दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त, वालखिल्य पाठ के ग्यारह सूक्त एवं दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। इस वेद के ऋचाओं के पने वाले पुरोहित को होत्री कहते हैं। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्यम देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। इसके नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। ऋग्वेद में ऐसे कितने मंत्र हैं जिनमें अप्रमाणिक व लखिल्य भजन शामिल है? A fifteen forty nine, B ten twenty eight, C seven hundred sixty, D eighteen seventy five. इसका सही उत्तर है बी टेन ट्वेंटी एट। ऋग्वेद में कितने मंत्र है? A ten fourteen, B ten twenty eight, C ten thirty five, D ten twenty. इसका सही उत्तर है बी टेन ट्वेंटी एट। निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है? A Atharvaveda, B Samaveda, C Rigveda, D Yajurveda. इसका सही उत्तर है ए अथर्ववेद। अथर्ववेद को ब्रह्मावेद भी कहा जाता है। अथर्वा ऋषि के नाम पर इस वेद का नाम अथर्ववेद पड़ा। इसमें बीस अध्याय, सात सौ इकतीस बटा सात सौ तीस सूक्त व पाँच हजार नौ सौ सतासी मंत्र है। इसमें वशीकरण, जादू टोना, भूत प्रेतों व औषधियों से संबंधित मंत्रों का वर्णन है। काशी का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में ही मिलता है। निम्नलिखित में से कौन से वेद में संगीत का वर्णन है? A Samaveda, B Yajurveda, C Rigveda, D Atharvaveda. इसका सही उत्तर है ए सामवेद। सामवेद में गाई जा सकने वाली ऋचाओं का संकलन है। इसे भारतीय संगीत का जनक कहते हैं। इसके पाठकर्ता को उद्गाता कहा जाता है। यजुर्वेद में यजुर का अर्थ क्या है? ए जीवन, बी प्रकृति, सी बलिदान, डी सत्य। इसका सही उत्तर है सी बलिदान।
यजुर्वेद में यजुर का अर्थ बलिदान है। यजुर्वेद हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण श्रुति धर्म ग्रंथ है। इसमें यज्ञ एवं बलि की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। यह हिंदू धर्म के चार प्रमुख ग्रंथों में से एक है। निम्न में से किस वेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है? A Yajurveda, B Rigveda, C Samaveda, D Atharvaveda. इसका सही उत्तर है डी अथर्ववेद। अथर्ववेद में बीमारियों के उपचार के बारे में बताया गया है। अथर्ववेद में मनुष्यों के सामान्य विचारों तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। इसमें विविध विषयों से संबंधित मंत्र तथा रोग निवारण, समन्वय, राजभक्ति, विवाह तथा प्रणय गीतों आदि के विवरण सुरक्षित है। यह अथर्वा ऋषि द्वारा रचित है। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते अर्थात सत्य की हमेशा विजय होती है, किस प्राचीन भारतीय शास्त्र से उद्धत एक मंत्र है? A Rigveda, B Mundakopanishad, C Bhagavad Gita, D Matsya Purana. इसका सही उत्तर है बी मुंडकोपनिषद। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते अर्थात सत्य की हमेशा विजय होती है, मुंडकोपनिषद से लिया गया है। यह सम्राट अशोक द्वारा बनवाए गए सिंह स्तंभ सारनाथ से लिया गया है। निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है? A Maha Upanishad, B Chandogya Upanishad, C Brihadaranyaka Upanishad, D Kenopanishad. इसका सही उत्तर है ए महा उपनिषद। महा उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है। इसका अर्थ धरती ही परिवार होता है। कितने उपनिषदों में से कितने उपनिषद मुख्य माने जाते हैं? A one hundred eight, eleven, B one hundred sixteen, twenty two, C one hundred twelve, D ninety nine, ten. इसका सही उत्तर है ए एक सौ आठ, ग्यारह। उपनिषद ही समस्त भारतीय दर्शन के मूल स्रोत है। इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है जो मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारतीय इतिहास में मुक्तिका उपनिषद में एक सौ आठ उपनिषदों का उल्लेख मिलता है, लेकिन ग्यारह उपनिषद ही प्रामाणिक हैं, जिनमें बृहदारण्यक उपनिषद सबसे बड़ा, मांडुक्योपनिषद सबसे छोटा, बारह श्लोक तथा छांदोग्य उपनिषद सबसे पुराना है। कौन सा उपनिषद सबसे पुराना उपनिषद है? A Isha Upanishad, B Mandukya Upanishad, C Kena Upanishad, D Chandogya Upanishad. इसका सही उत्तर है डी छांदोग्य उपनिषद।
प्रारंभिक भारतीय दार्शनिक के अनुसार प्रत्येक वस्तु कितने मूल तत्वों से बनी है? A two, B four, C three, D five. इसका सही उत्तर है डी फाइव। पंचभूत, पंचतत्व या पंचमहाभूत भारतीय दर्शन में सभी पदार्थों के मूल माने गए हैं। आकाश, वायु, अग्नि, जल तथा पृथ्वी ये पांच महाभूत माने गए हैं, जिनके सृष्टि से प्रत्येक पदार्थ बना है, लेकिन इनसे बने पदार्थ जड़ होते हैं। सजीव बनने के लिए इनको आत्मा चाहिए। आत्मा को वैदिक साहित्य में पुरुष कहा जाता है। सांख्य दर्शन में प्रकृति इन्हीं पंचभूतों से बना माना गया है। कठोपनिषद में नचिकेता नामक एक किशोर और देवता के बीच हुई बातचीत दर्ज है। निम्नलिखित में से कौन सा देवता नचिकेता से बात कर रहा है? ए भगवान यम, बी भगवान शिव, सी भगवान इंद्र, डी भगवान कार्तिकेय। इसका सही उत्तर है ए भगवान यम। कठोपनिषद में नचिकेता एवं देवता यम के मध्य हुई बातचीत संवाद दर्ज है। यह कृष्ण यजुर्वेद शाखा का उपनिषद है। इस उपनिषद के रचयिता कठ नामक आचार्य है।